नमस्ते, मैं doctor Tushar Patil, Sahyadri hospital यहाँ पर मैं chemotherapy स्पेशलिस्ट के तौर पर काम करता हूँ। आज हम जानेंगे कोरोना विषय कुछ सूचनाएं जो कैंसर के पेशेंट्स के लिए बहुत उपयोगी हैं। सबके मन में कोरोना के से लेकर कई सारी दुविधाएं हैं, कुछ शंकाएं हैं, मैं उनका निवारण करना चाहता हूँ। सबसे पहला कि कोरोना ये विषाणु या वायरस एरोजोल स्प्रे से फैलता है, कांटेक्ट से बहुत कम फैलता है। अगर हम हाथ स्वच्छ रखते हैं और डिसइंफेक्शन का प्रयोग करते हैं और एरोजोल से होने वाले इन्फेक्शन को प्रिवेंट कर सकते हैं मास्क लगाकर, तो हमारे मैक्सिमम कोरोना पेशेंट्स या मैक्सिमम corona infections को हम प्रिवेंट कर पाएंगे। दूसरा कि हमारे पेशेंट्स जो कैंसर के हैं, जिनको chemotherapy चल रही है या किसी तरह का इलाज चल रहा है, radiation या surgery हुई है, उनमें उनकी प्रतिकार शक्ति कम होती है, इम्यूनिटी डाउन होती है, इसलिए उन्हें किसी भी प्रकार के infections होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है और उस इन्फेक्शन से होने वाले कॉम्प्लिकेशन रेट्स भी ज़्यादा होते हैं। ये हमने गत वर्ष में देखा है, जो भी पेशेंट्स जिनकी chemotherapy चल रही थी और अगर उनको कोरोना बाधित हुए हैं वो, तो उनमें कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा रहे हैं। तो प्रिवेंशन सबसे इम्पॉर्टेंट है। अगर हम इन्फेक्शन प्रिवेंट कर सकते हैं तो बेस्ट है हमारे लिए। तो मैंने उसके टिप्स आपको दिए हैं। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं होता कि हम हमारी ट्रीटमेंट बंद करें या हमारा इलाज या उपचार बंद करें। कोरोना काल में भी हमारा उपचार या इलाज पूरी तरह से सब प्रिकॉशंस लेके चालू रहना चाहिए। मैं ऐसा मानता हूँ कोरोना एक विषाणु है जिसका मॉर्टेलिटी रेट वन परसेंट है, तो सौ में से एक ही व्यक्ति को जान जाने का धोखा है, बाकी निन्यानवे लोग इसमें से बाहर आने वाले हैं। लेकिन अगर कैंसर की ट्रीटमेंट अधूरी रह जाती है या कैंसर की ट्रीटमेंट बंद हो जाती है तो उसमें मॉर्टेलिटी रेट हंड्रेड परसेंट है। हम कैंसर से बच नहीं सकते अगर हम उसका इलाज नहीं करेंगे तो। मैक्सिमम कैंसर्स फर्स्ट, सेकेंड या थर्ड स्टेज में पाए जाते हैं और ये फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड स्टेज में पूरी तरह से क्योरेबल हैं। हम इसको ट्रीटमेंट करके इसमें से पूरी तरह से बाहर आ सकते हैं। तो हम मेरा सबसे अनुरोध है कि जिन्हें भी कैंसर डिटेक्ट हुआ है वो अपनी ट्रीटमेंट बंद ना करें, अपने डॉक्टर से सलाह लें कि उनमें उन्होंने किस तरह से प्रिवेंशन करना चाहिए, कौन से स्टेप्स लेने चाहिए ताकि उनको उन्हें इन्फेक्शन होने का धोखा कम से कम हो। लेकिन ट्रीटमेंट बंद ना करें, ये ज़रूर फॉलो करेंगे। कैंसर की ट्रीटमेंट चालू रहते समय chemotherapy एक ऐसी ट्रीटमेंट है जिसमें सबसे ज़्यादा हमारी इम्यूनिटी डाउन होती है। तो हमने बहुत सारी सुविधाएं हमारे पेशेंट्स के लिए इस हिसाब से की हैं। कई पेशेंट्स को हमने अभी डे केयर chemotherapy देना शुरू किया है। तो लंबी chemotherapy जिसमें हॉस्पिटल में रहने का जो टाइम होता है वो ज़्यादा हो जाता है, दो या तीन या पाँच दिन, वो हमने अवॉइड करके उन्हें मैक्सिमम पेशेंट्स को डे केयर chemotherapy बेसिस पे शुरू किया है, जिसमें पेशेंट सुबह आते हैं और शाम को घर चले जाते हैं। तो इन्फेक्शन इन्फेक्टेड व्यक्ति से कांटेक्ट आने की संभावना कम हो जाती है और इस हिसाब से इन्फेक्शन का रेट कम हो जाता है। सैनिटाइजेशन प्रोटोकॉल्स जो हैं वो बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो किए जाते हैं हर हॉस्पिटल में, हर कैंसर के डे केयर में जहाँ chemotherapy चलती है।
आ, मास्क पहनना ज़रूरी हो जाता है। आ, नीचे एंट्री पे सबकी स्क्रीनिंग होती है ताकि कोई भी व्यक्ति जिसे फीवर या बुखार आ रहा है वो अलग उसको हम विलगित कर सकें, आइसोलेट कर सकें और उसका इन्वेस्टिगेट करके उसको ट्रीट कर सकें। तो ये हमारी तरफ से प्रिकॉशन है। एज अ पेशेंट आपको क्या प्रिकॉशंस लेने हैं? हमेशा आपका मास्क ऊपर रहना चाहिए जब भी आप पब्लिक प्लेसेस में जाते हैं। आ, दिन में कई बार हाथ धोइए साबुन से, सैनिटाइज़र से, आपको साफ़ करने हैं सरफेसेस, और किसी भी तरह के इन्फेक्टेड व्यक्ति के कोई भी कांटेक्ट में नहीं आना है। किसी को बुखार है या सर्दी है, जो भी है, आपको उनके कांटेक्ट में नहीं आना है। आपका इलाज बराबर से चलता रहे उसके लिए आपको आपके डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेना बहुत ज़रूरी है। जो पेशेंट्स का ट्रीटमेंट ख़त्म हो चुकी है और जो फॉलोअप पे हैं, कुछ लोगों को ओरल टैबलेट चल रही हैं, कुछ लोगों को हार्मोनल ट्रीटमेंट चल रहा है, कुछ लोगों को मेंटेनेंस ट्रीटमेंट चल रही है और कुछ लोग सिर्फ फॉलोअप पे हैं, उनसे मेरा अनुरोध है कि सब लोग कोरोना की वैक्सीन या लस लें। ये ज़रूरी है। कोरोना की वैक्सीन लेने से एक इम्यूनिटी तैयार होने वाली है उनमें भी और बाकी सब लोगों में, जिसे हम हर्ड इम्यूनिटी कहेंगे, और इसी से हम कोरोना का ट्रांसमिशन कम कर पाएंगे, उससे बच पाएंगे। आ, मेरा सबसे ये अनुरोध है कि कोरोना कई साल तक रहने वाला है, लेकिन वो हमें नुकसान न पहुंचाए, ये हमारी प्रायोरिटी है। और हमारे infections माइल्ड हों, अगर होते भी हैं किसी को, ये हमारी प्रायोरिटी है। इसलिए वैक्सीन लेना बहुत ज़रूरी है। कोरोना का वैक्सीन सब ने लेना चाहिए। आप अपने इंडिविजुअल डॉक्टर से इसके बारे में राय ले सकते हैं, लेकिन वैक्सीन ज़रूरी है। अगर इस विषय से लेकर आपको कोई भी शंका है या आपको जानकारी हासिल करनी है और भी, तो आप नीचे दिए हुए क्रमांक पे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी शंकाओं का निवारण कर सकते हैं। धन्यवाद।